उत्रपडेश के जिले हर्दोई में एक दर्दनाख हाथसे में तीन दोस्तों की जान चली गई गनेश प्रतिमा का विसर्जन कर घर लोट रहे एक बाइक सवार तीन दोस्तों को अग्यात वाहन में जोरदार टककर मार दी गटना में तीनों गंभी रूप से घायल हुए आनन पानन में सीएच सी पहुंचाया गया जहां से उन्हें लखनव रैफर कर दिया गया है लेकिन रास्ते में ही तीनों ने दम तोड़ दिया मामला संडीला कोत वाली का है यहां के निवासी शुक्रवार को गनेश प्रतिमा का विसर्जन कर पिकप से लोट रहे थे वहीं तीन बाइक सवार दोस्त चोहान, पुत्र राम आसरे, उमेश पुत्र राजु, करन पुत्र सुरेंदर साथ में जा रहे थे तभी बैनिगंज रोड पर ग्राम चामू के पास पहुँचते ही, किसी अज्यात वहान ने बाइक सवार तीनों दोस्तों को टक्कर मार दी सूशना पर पहुँची पुलिस ने उन्हें सीच सी पहुँचाया, जहां से उन्हें लखनौ रैफर कर दिया गया है लेकिन रास्ते में ही मलिहाबाद के आगे तीनों ने दम तोड़ दिया ASSP ज्यानन जे सिंग ने बताया कि परिवार्चन शव लेकर लखनौ चले गए थे तीनों शव का वही पर पॉस्टम करवाया जाएगा सारे कमेटी के बहुत लोग मुपलार जो था वो सब बांदा उसके बाद में ग्राइब्स में लाथी आप सव नंबर में ढलके हम खुछ साथ में बैटके गई उसके बाद में पांच मिठ आई उसके बाद में हम दो लोगों सव नंबर में बैठालके लेगाइब एठालके उसके बाद में अब्लेंस आई उसके बाद में वहां जो है कि मेन थोड घोजो हुई रिफर कर लिदे है फिर यह हुआ कि हम लोगोсть में तर्ति तरफ तत्य हैं नाभेट कर लीructured तेट करें correspondence कि लोग कहां गए थे यह लोग जो है संडीला में तीन नड़के थे बाइक पे सवार रोकर के आ रहे थे मलहरा के पास में भायलों वस्ता में सड़क पे मिले थे दुरगटना उनकी हो गई थी पुलिस को सूश्या मिले तो पुलिस ने उनको एडमिट कराया और सीस्टी में और यहां से रिफर किये गाते हैं ट्रामा संटर अभी जो सुचना प्राप थोड़े हैं पता चला कि तीनों की डेथ हो गई हैं हलमेट नहीं लगाया थे और हेड इंजरी सेंकी मौथ हुई है अब पूरे प्रकड में करवाई कराई जा रहे हैं अगराना एंड जोती गार्डन अजे बीटी बैंक्वेट्स एंटरप्राइज ऐसे ही लेटेस को बरेपाने के लिए बैल आइकन को फ्लिक कर हमारी चैनल को लाइब शेर और सब्सक्राइब करें घन्ने वादी